हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं क्लास टेंथ की मैथ से चैप्टर फोर क्वाड्रेटिक इक्वेशन के एक्सरसाइज फोर पॉइंट फोर का एक क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। ये क्वेश्चन नंबर फोर है और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आप अगर इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे अंत तक तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। Is the following situation possible? If so, determine their present ages. कह रहे हैं ये जो क्वेश्चन में सिचुएशन दिया गया है, जो कंडीशन दी गई है, अगर ये पॉसिबल है तो उनकी प्रेजेंट एज को डिटरमाइन कीजिए। क्या है? The sum of the ages of two friends is twenty years. Four years ago the product of their ages in years was forty eight. तो यहाँ पर दो फ्रेंड्स हैं और उन दोनों फ्रेंड्स की एज का सम दिया हुआ है और फिर उनकी चार साल पहले की जो एजेस थी उन दोनों की अलग-अलग, उनका प्रोडक्ट दिया गया। प्रोडक्ट का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, यानी कि उनका मल्टीप्लिकेशन दिया गया है। तो हमें बताना है कि उनकी एजेस क्या होंगी अगर ये कंडीशन पॉसिबल है तो। अगर ये कंडीशन ही पॉसिबल नहीं है तो कुछ बताना ही नहीं है। चलो फिर देखो, अब यहाँ पर दो फ्रेंड हैं। सबसे पहले इन दोनों फ्रेंड्स की एज को लेट करना पड़ेगा, ठीक है। Let the present ages of first and second friend are x years and y years and y years respectively. ठीक है, तो उनकी जो एजेज हैं वो हमने x years और y years लेट कर लिया है। अब क्या होगा, उनका जो सम होगा वो ट्वेंटी ईयर्स होगा, है ना। Then x plus y is equal to twenty years, है ना। X plus y दोनों का सम कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया। अब देखो यहां से हमें या तो x का फाइंड करना होगा या तो y का फाइंड करना होगा। तो मान लीजिए मैं x का फाइंड करता हूं तो ये हो जाएगा ट्वेंटी माइनस वाई, y इधर प्लस है इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। अब उनका प्रोडक्ट लेंगे, four years ago age of first friend is equal to x minus four. देखो पहले फ्रेंड का एज आपने क्या लेट किया है x, तो चार साल पहले में उसकी जो उम्र होगी वो चार साल कम रही होगी, तो फिर चार साल हम क्या कर देते हैं माइनस। देखो अगर बिफोर बोलता है, एगो बोलता है तो हम एज को माइनस कर देते हैं, अगर आफ्टर बोलता है या फिर नाउ बोलता है तो एज को प्लस कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा x माइनस फोर, साथ ही साथ हम लिखेंगे इसको ईयर्स, है ना, इसकी यूनिट भी राइट करते हैं। तो एज का जनरली जो यूनिट होता है वो ईयर्स होता है। तो क्या हो गया x minus four years and age of second friend, second का हमने y मान रखा था तो ये y माइनस फोर ईयर्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो दोनों की एज चार साल पहले की हो गई। अब इनका प्रोडक्ट, देन देयर प्रोडक्ट, देखो अभी इनका और इनका मल्टीप्लाई करेंगे, प्रोडक्ट मीन्स होता है multiplication, x minus four into y minus four is equal to product कितना दिया है, प्रोडक्ट दिया है 48, कितना दिया है 48, तो यहाँ पर पुट कर देंगे 48, ठीक है। तो क्या हो गया x minus four into y minus four is equal to forty eight. तो हम क्या करेंगे, इसे इक्वेशन नंबर सेकंड मान लेंगे। अब आप देखो जो इक्वेशन नंबर फर्स्ट है उसमें x की वैल्यू दी गई है, यहाँ से x की वैल्यू इक्वेशन नंबर सेकंड में रख देंगे। Putting values from equation one in equation second we have, तो जब हम इक्वेशन फर्स्ट से इक्वेशन सेकंड में x की वैल्यू रखेंगे तो x यहाँ पर है, x माइनस फोर है, तो आ जाएगा twenty minus y minus four, क्या हो जाएगा twenty minus y minus four. तो अभी तो सिर्फ हमने इस वाले में वैल्यू रखा तो इतना आया, ये तो सेम ही रहेगा, यानी कि y माइनस फोर क्या रहेगा, सेम ही रहेगा, y minus four is equal to forty eight. अब इनको सॉल्व करेंगे, देखो ट्वेंटी प्लस में है और ये नंबर फोर माइनस में है, तो ट्वेंटी माइनस फोर करेंगे कितना आ जाएगा सिक्सटीन माइनस वाई, और ये y minus four is equal to forty eight, ठीक। अब देखो इनको हमें आपस में मल्टीप्लाई करना होगा, तो सिक्सटीन इंटू वाई कितना हो जाएगा सिक्सटीन वाई। फिर देखो इसका साइन प्लस है, इसका साइन माइनस है, तो plus into minus minus sixteen four जा सिक्सटी फोर, अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी माइनस में है और ये प्लस में है, तो minus into plus minus, y into y y square, minus into minus plus, y into four four y, ठीक है, इज इक्वल टू 48। अब इनको हम रीअरेंज करेंगे, इधर वाले टर्म को इधर लेकर के आएंगे। तो जब रीअरेंज करते हैं तो जो हायर पावर की वैल्यू होती है, जिसकी डिग्री सबसे ज्यादा होती है, उसे पहले राइट करते हैं। तो माइनस वाई स्क्वायर को हम पहले राइट करेंगे, फिर ये सिक्सटीन वाई और ये प्लस फोर वाई, तो सिक्सटीन वाई प्लस फोर वाई कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वाई हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी वाई, ठीक है। इसके बाद में ये देखो हमारे पास माइनस सिक्सटी फोर है तो इसको राइट करेंगे माइनस सिक्सटी फोर, ये 48 प्लस में है, इधर आएगा तो minus forty eight is equal to zero, इधर जीरो हो जाएगा। अब एक चीज और समझो, अब जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो ऐसे ऐड कर लेते हैं, minus sixty four minus forty eight, तो कितना हो जाएगा, दोनों साइन माइनस में है तो बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। देखो साइन जो दोनों में है वही रहेगा, या फिर जो बड़ा नंबर है उसका साइन लेते हैं। तो कुल मिला जुला के देखो अगर दोनों माइनस है तो साइन माइनस का ही आएगा। फोर प्लस एट कितना हो गया, twelve, one carry, six plus four ten, one eleven, तो कितना आ गया वन हंड्रेड ट्वेल्व आ गया। तो ये जो लिखा हमने minus sixty four minus forty eight, इसको मिटा करके हम क्या राइट कर सकते हैं यहाँ पर, minus one hundred twelve is equal to zero, इतना राइट कर सकते हैं। अब देखो जिस टर्म की डिग्री सबसे ज्यादा होती है, जिस टर्म का पावर सबसे ज्यादा होता है, उसका साइन माइनस नहीं रखने की कोशिश करते हैं, उसका साइन प्लस बनाने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे केस में होता क्या है कि इन सभी का साइन आप चेंज कर दीजिए, जो प्लस में है वो माइनस हो जाएगा, जो माइनस में है वो प्लस में हो जाएगा। तो देखो ये माइनस वाई स्क्वायर है, प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा, ये प्लस है तो माइनस ट्वेंटी वाई हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस वन हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा इज इक्वल टू जीरो। क्या किया हमने यहाँ पर, सबके साइन बदल दिए। तो ये हमारा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। यहाँ तक क्या बन गया, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। अब इसमें डिस्क्रिमिनेंट लगा करके चेक करेंगे कि इसका रूट फाइंड किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है, या फिर रूट आएगा तो क्या आएगा, टू डिस्टिंक्ट रियल रूट आएंगे या फिर टू इक्वल रियल रूट आएंगे या फिर नो रूट आएगा, तो वो हम चेक करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप इसे राइट डाउन कर लीजिए या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब देखो यहाँ तक हमने सोल्यूशन कर लिया था। अब यहाँ पर डिस्क्रिमिनेंट का फार्मूला लगाना है, तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं, देखो डिस्क्रिमिनेंट इज इक्वल टू होता है B square minus four A C, ये फार्मूला होता है कैपिटल डी डिस्क्रिमिनेंट, है ना। इससे हम रूट चेक करते हैं। तो यहां से सबसे पहले हमें ए बी सी की वैल्यू की जरूरत है। ए जो होता है वो वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है, बी जो होता है वो वाई का कोफिशिएंट होता है, और सी जो होता है वो कांस्टेंट होता है। तो यहां पर वाई स्क्वायर के साथ कुछ नहीं लिखा है, मतलब वन होगा। फ्रॉम इक्वेशन A is equal to 1, B is equal to minus twenty, C is equal to 112, है ना। ये हमने वैल्यू इसके राइट कर लिए। D is equal to B square minus four A C. देखो b की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी, तो इसे ब्रैकेट में रखेंगे minus twenty whole square minus four into A is equal to one, B is equal to one hundred twelve. जब आप किसी भी माइनस वैल्यू का स्क्वायर करोगे तो वो फिर स्क्वायर करने के बाद प्लस हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी है तो स्क्वायर आएगा फोर हंड्रेड, ट्वेंटी का स्क्वायर फोर हंड्रेड माइनस। देखो जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर वन है, फोर वन जा फोर, फोर से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर। ये है फोर हंड्रेड फोर्टी एट और ये है फोर हंड्रेड। ये नंबर बड़ा है तो इसका साइन लेंगे, इसका साइन माइनस है तो यहाँ पर माइनस लगाएंगे। एट माइनस जीरो करेंगे एट, फोर माइनस जीरो फोर और फोर माइनस फोर जीरो, तो डिस्क्रिमिनेंट कितना आ गया, माइनस फोर्टी एट आ गया। और माइनस की वैल्यू छोटी होती है, किससे छोटी होती है, जीरो से। As d is less than 0, the above situation does not possible, does not possible. तो ये हमारा आंसर होगा। देखो जब कोई भी वैल्यू, अ, लेस देन जीरो आ रही है तो उसके रियल रूट ही नहीं बनेंगे, जब रियल रूट ही नहीं बनेंगे तो वो सिचुएशन ही पॉसिबल नहीं है, उसका आंसर ही फाइंड नहीं होगा, ठीक है, उसके रूट नहीं बनेंगे। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।